नमस्कार दोस्तों मैं अंकिस सोनी स्वागत करता हूँ आपका हमारे प्लैटफॉर्म गुरु विद्धिया पर आज हम डिसकस करेंगे प्रतिशक्ता तो देखिए प्रतिशक्ता में किस तरह के क्योशन आएंगे और क्या प्रसेंटेज होता क्या है उसके बारे में सबसे पह करते हम इस सिंबल से प्रतिशक्ता को क्या किया जाता है प्रसेंट किया जाता है या प्रसेंट जो भी किस से होगा यह सिंबल से होगा तो सबसे पहले बात करते हम इसमें प्रतिशक्ता का क्या है जो रोतू इसका यूज क्या है ठीक तो जंदली में इसका एक आपको छोट राम को का हुआ एक्जाम में इसको मार्ट मिले 18 आउट ओफ 20 ठीक है और शाम को जो है इसको मार्ट मिले 44 आउट ओ 50 तो यह दोनों जब आये मेरे पास तो इनमें तो इसे तो मिले 18 ऑट ऐ टुञें 20 में सब्सक्रेंगे लिए 100 अफिसे गोडा रहर रही हैं यहांपे दोनों के डूर और सोसते हैं कर सके तो जन्टल अगर मैं इसके जो 18 marks है इने percentage में convert करूँगा तो percent क्या कर दूँगा मैं इसको 100 से क्या कर दूँगा multiply कर दूँगा और ऐसे ही 50 को percent जो यह marks से और 44 इसे percent में convert करने के लिए में किस से multiply कर दूँगा अटलर से देखिए 20 beckenos 100 और 85 कितना 90 तो बात करें कि दूपसंट नीपर्शन और बात कि श्राम की इसे ठीक है और 44 और 88 इसे इस कितने परस्ट मार्क माट इसे मिले और 88 परसंट माट इसे मिले को यहाँ पर सकते है किसे जाधा marks मिले और किसे कम Marks मिल को जधा मिले 90 पर सेंट आइटीट कचिया घ्रётका गट करते हैं वह नहीं कर पाएंगे उसके बाद बात करते हैं यह तो हो गया उसे ही different different categories में क्या हूगा परसेंटेस का यूज होगा कभी एक्जामपल आता है यह जैसे को पर जिंक और सबका कुछ रेश्यो देता हो ठीक है फिर हमसे पूचा जाता है इसमें कितना कितना परसेंट होगा तो जनरली वहां पर गया अगर हम पूरी क्वांटिटी नहीं बताते तो हम क्या यूज कर ल परसेंटेस लिखेंगे इस परसेंटेस का मतलब क्या है वन आउट ओफ हंड्रेड कितना वन आउट ओफ हंडर अगरम एक ग्राफ बना और उसमें ऐसे टोटल अपन कितनी साइज यह ग्राफ की साइज लेंगे इसे 100 वोक्स लेंगे टोटर ठीक है टेलो और 10 कॉलम में तो ठीक है इसे एगर में कर दूब आउट ऑफ फंड्रेट जिसमें क्या हो ठीक है अगर बात करूँ तो आउट ओ यह परसेंट यह कितना पार्ट है यह शेड़ेट अपने पास तो इस तरह से डिफरेंट जगह परसेंटेज का यूज अब आपको दो इंपोर्टेंट जो पॉइंट है इस चेप्टर से रिलेटेड उन्हें पता ना चाहूंगा तो देखो जनरली में दो पॉइंट जिसक्स करना चाहूंगा यहां पर जो पूरे चेप्टर में अपने काम आएंगे तो सबसे पहले में बात करता हूं परसेंटेज का मतलब समझी कि आपने क्या होता है बन बाइ हंड्रेड और अब बात की जाती है इसमें परसेंटेज की ठीक जहां भी बढऊना करेंगे यहां तो फंड्रेड परसेंट मानेंगे यह सरेंगे तो एक चीज अगर कही पर भी आपको परसेंटेज मौगे करना ठीक तो हम वह क्या करेंगे divided by 100 करेंगे तो बात करें ठीक है परसेंट हटाने के लिए जो परसेंट का यह चिन्न होता है इसे हटाने के लिए क्या करेंगे हम 100 से भाग करेंगे ठीक है भाग देंगे ठीक तो इसमें क्या करेंगे हम परतीशत हटाने के लिए किस से बात देंगे सो से बाग देंगे अगर मैं एक्जांपल की बात करूं मैं बोलता हूं 50% को आप फ्रेक्शन में कंवर्ट करो बिन में बदलो तो 50% को क्या लिखूंगा मैं 50 और मैंने अभी लिखाया परसेंट को रिमूव करना है तो किस से बाग देंगे या फिर परसेंट करोगे 1 divided by 100 बा वन वाइट ठीकशन क्या हो दिपता यह फिर भी डिसकस कर लिए फ्रेक्शन यह रूप नीचे वाले चीज़ को इसको क्या बोला जाता है हम और इंग्लिच में बात करें हम तो यह बात करें हम तो यह होता है whole part पूरा पार्ट किसी में उसे भी लिया जाता है ठीक है तो बात की बात है तो अभी इसकी फ्रेक्शन क्या होई वन बाय टू उसके बाद अगर मैं एक पॉइंट लिखा हूं आपको किसी भी जगह अगर मुझे परसेंट इस लानी होगी ठीक है तो परसेंट इस ला 100 से multiply करेंगे ठीक है तो प्रतिशत लाने के लिए किस से multiply करेंगे 100 से क्या करेंगे multiply करेंगे अब आद इसका भी example दूँ तो मैं यही example ले जाता हूं ठीक है यह fraction में बिन है एक बड़ा दो इसे आपको convert करना है percentage में किसमें convert करना है percentage में convert करना है तो अभी मैंने point लिखाया ठीक है प्रतिशत में लाने के लिए किस से multiply करेंगे 100 से और यह कितना हो गया 50 ताइम्स और कितना answer हो गया 50% तो देखो यहां 50 परसेंट को fraction में convert कितना मिला वन बाइट और वन बाइट को परसेंटेज में convert कितना मिल गया 50% दोपना क्या तरीका सही है और हमें क्या मिल गया उससे किसी भी नंबर को हो percentage को fraction में convert कर सकते हैं और प्रतीशत लाना है तो वहां पर क्या करेंगे हम सो से multiply करेंगे अब एक पुइंट और मैं अगर discuss कर दूँ यहां पर हर चीज अपने आप में 100% होगी ठीक हम किसी भी चीज को माने मैं बोल दूँ चाहे आप दो किलो चाहे लेकर तो उसकी जो quantity दो किलो वो क्या है अपने आप में 100% मैंने उसका प्राइज 20 रुपे था जो 20 रुपे हैं वो भी क्या है अपने आप में 100% यह मारकर है यह भी क्या है अपने आप में 100% है तो हर चीज क्या होती है अपने आप में 100% होती है ठीक है सभी चीज क्या होगी हो सो परसेंट होगी और चीज अब योगी सो परसेंट के लिए तरह सब्सक्रिंट जले सकते हैं सो कि तो आप तो देखिए हम सब्सकिच करेंगे जो भी हो प्रॉब्लम आता है तो एक करे से लक्षन था तो टाइप में भी बिल्कुल एजी क्योशन रहेंगे जिसे हम क्या बिल्कुल कैलकुलेशन और फ्रेक्शन से डिलेटेड और मुस्टली जहां से चेप्टर स्टार्ट होगा वह होगा टाइप टू से कि तो बात करें अब हम इसमें टाइप वन किस तरह से क्योशन आएंगे ठीक है तो टाइप वन की बात की जाए तो टाइप वन में हम क्योशन पढ़ेंगे इस तरीके से जैसे अगर मैं बात करूं यहां पर हमें एक मेथड दिखाता हूं इसी से रिलेटेड क्योशन करेंगे तो टाइप बंद में किस तरह से question discuss करेंगे इस तरह से आएगा एकस वाय का एकस वाय का कितना प्रतीशत होगा एकस वाय का कितना प्रतीशत होगा ठीक है तो इस तरह से चंदली हमसे कुछ भी question पूछ लेगा और हमें क्या है एक मैं इसका बिल्कुल basic method बता देता हूं किस तरह से यूज होता है वो देखो पूछ क्या रहा है हमसे एकस वाय का कितना प्रतीशत होगा ठीक है तो बात की जाए किसके बारे में बात चलती है यहाँ पर X के बारे में पूछ रहा है, तो मैं क्या लिकूंगा X, ठीक है, अब बात करें Y का कितना प्रतीशत है, तो comparison किसे हो रहा है आपर, comparison हो रहा है Y से, तो जिससे भी comparison होगा, उसे कहा लिखेंगे, नीचे लिखेंगे, ठीक है, और जेखो, और का मतलब क्या होता है, multiply, और कितना है, ठीक है, तो X, Y का कितना प्रतीशत है, क्या पूछ रहा है, प्रतीशत, और अभी हमने एक चीज बताई थी, आपको अगर क्या होता है, प्रतीशत में लाना हो, तो किस से multiply करते हैं, 100 से क्या करेंगे, multiply करेंगे, तो एक तरह से अपना format बोलो, formula बोलो, या फिर कुछ भ चुरत नहीं हमें, ठीक है, और यहाँ पर चाहे तो आप लिख लेना, जिससे तुलना होगी, ठीक है, जिससे तुलना होगी, उसे नीचे लिखेंगे, ठीक है, जिससे comparison होगा, उसे कहां लिखेंगे, नीचे, तो एक तरह से अपना formula, format बन चुका है, आप इसे note कर लिए, अफिर बात करते हैं, इसमें देखिए किस तरह के question मिलेंगे हमें, तो अब मैं बात करूँ, महां हमें question मिलेंगे, ठीक है, 16, 64 का, 16, 64 का, कितना प्रतीशत होगा, ठीक है, अगर बात की जाए, 16, 64 का, कितना प्रतीशत होगा, at what percent of the 16 of 64, कितना प्रसेंट होगा, तो देखिए, बिल्कुल ही अमें रचना नहीं, और बात करें इसकी, क्या-क्या पूछ रहा है, वो उसी तरह से, ठीक है, किसके बारे में, 16, 64 का, comparison किसे हो रहा है, 64 से, तो इसे कहां लिखेंगे, नीचे, और बात करेंगे, कितना प्रत प्रतिशत है, तो प्रतिशत लाने के लिए किस से बंटिप्लाइं करेंगे, हंड्रेट से, बीजिली हो गया, आप क्या है, जो 16 बंजा 16, 16, 4 और ये कितना हो गया, 25 टाइम्स में, कट हो गया, तो आंसर क्या आ गया, इसका, 25%, कितना परसेंट है, 16, 64 का, तो 25%, तो इस तरह से क्योशन आइंगे इसमें, और एक और एक्जांपल की अगर मैं बात करूँ, ठीक है, तो एक और एक्जांपल में हम देखते हैं, 3%, ठीक है, 3%, 5% का कितना प्रतिशत होगा, ठीक है, 3%, 5% का कितना प्रतिशत होगा, कितना परसेंट होगा, तो इसली वही फॉर्मेट फोल पाइव परसेंटेज लगा देते परें किसका 5% का कंपरिजन हो रहा है प्रसेंट से कर देंगे तो देखो परसेंटेज से सिंबल चाट देते हैं और 5 से इसको क्या कर देंगे 23 कितना होगा 60% यह तो हमसे कितना परसेंट होगा तो हमने क्या किया वह भी निकाल दिया यहां पर यह बिल्कुल ही वैसी क्योंट ने और इससे रिलेटेड बहुत ही ज्यादा जाज हमें मिलेंगे और आगे बात करते हैं इसकी कि यह दो जो शन थे इसी फोर्मेंट पर अब देखिए इसमें क्योंशन आता है निम्न लिखित को बिन के रूप में बदलो ठीक है बात करें इसकी क्योंशन है निम्न लिखित को निम्न लिखित को बिन के रूप में निम्न लिखित को बिन के रूप में लिखो ठीक तो फिर्स क्योंशन है ठीक तो देखो 16% इसे हमें किसमें कनवर्ट करना है बिन में कनवर्ट करना है ठीक है उसके के बाद है 24% इसे भी क्या करना है बिन के रूप में बदलना है और थर्ड क्योंशन की बात करूं में जीरो पोइंट फाइफ परसेंट इसे भी क्या है बिन में बदलना है भाँ ने भी अगर तो देखो इसमें सबसे पहले अगर बात की जाए कि लुकी में है हमें दो आप देखिए और अभी बोला परसेंट बिंदु में बदलना इसका मतलब क्या है परसेंट अगर परसेंट इस ताने तो किस से डिवाइट करते हैं अब जो कट रहा है उससे क्या कर देंगे काट देंगे तो फोर फोर जाओ हो लिग इतना हो गया 25 तो क्या आंसर आगया तो 24% है तो % को क्या कर देंगे रिमूव कर देंगे घटा दिंगे बिंदे में बदलने के लिए और यह क्या हो गया तो फॉर से है तो फॉर सिच्स जा और 425 जा आंसर आगया 6 अपॉन 25 थीच्छ वटे पच्चेस उसके बाद यह जोचन अच्छा है 0.5% तो सबसे पहले तो यह किसमें है decimal में है तो मैं इससे किस पहले तो इसका क्या करोंगा पॉइंट रटाऊंगा तो पॉइंट के बात कितनी digit है एक digit तो उतने ही 0 लगा देंगे हम यहां पर परसेंट को हटा है तो किस से बात देंगे 100 से ठीक है और यह 5 अपॉन गया 1000 ठीक है तो 5 अपॉन 1000 हो गया तो इसे क्या करें गया 5 अपॉन 200 सोरी 1 अपॉन 200 इसी तरह से यह क्योशन भी हो जाएगा 0.08 परसें तो जब भी आपको ऐसे क्योशन मिले सबसे पहले आप उसे फ्रेक्शन में चेंज कर दीजिए नॉर्मल मतलब उसको डेसिमल में ही है नॉर्मल नंबर में चेंज कीजिए सबसे पहले से ठीक है और 0.08 तो पॉइंट के बाद के बाद दो टीजिट है तो मैं उतने ही 0 लगा दूआ नीचे ठीक और अभी हमने परसेंटेज नहीं किया परसेंटेज करेंगे तो डिवाइड कर देंगे ठीक तो क्या हो गया यह एट अपॉल वन टू थ्री फॉर ठीक है तेन थाउसेंट तो अब बात करें किससे अगर एट से देखा जाए तो एट से पहलों से कट कर दो फोर टूजा एट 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 फोर फाइव जा ठीक है अभी फिर कटेगा यह और तू तो फाइवजा यहां हां तो इस तरह में क्यों से निन लिकित को बिनन के रूप में लिखो तो बिल्कुल बैसे क्यों चलेंगे टाइप होते हैं तो हैं तक किसी को नहीं हो नीचाई मेरे रापडिंग प्रावल्म इजी जिए उसके बाद आप स्क्रीश्यट लें लिजे फिर उसके बाद मैं अगला क्योंशन लिखाता हूँ ठीक अब इसी तरह से एक आएगा अपने पास यह तो था निम्न लिकित को किसमें बदो भिन्द के रूप में बद्लो अब क्योंशन आएगा इनक्लीव भी इंक्लीड हो आई लो और निम्न लिकित को अब है निम्न लिकित को निम्न लिकित को द्शमलवं दिन में दिनुन लिकित को द्शमलव बिर्ण बदलो तो बात की जाए तो किस तरह से जैसे ही आज़िया 44% इससे किसमें बदलना है दश्रम लोह बिंड में पřर्सेंट इसे किसमें बदलना है दश्रम लोह बिंड में उसके बाद एक और एक्जिंपल है य typing 0.5% और जीह पॉइंट 0.02% फारहो आप को लोग यहां तो पहले ही लहाँ ल economic percentage भी तो है तो बात कि जाए थर्टी फॉर परसेंट ठीक है तो थर्टी फॉर और बिन्द में बदलना है तो क्या होगा हटाना पड़ेगा हो प्रतिशत कटाएंगे तो किस से बाग दें सो से अगर मैं वापिस कट कर दू तो किसमें बदल जाएगा इसको आपस में डिवाइट कर तो चीज़ी फॉर दीजिट क्या लगा देंगे सपॉंट कि आंसर अन्सर आगया 0.34 ठीक है कितना 0.34 ऐसे ही एक पर उसके बात क्या करेंगे एक और डिजिट छोड़के तो अगर नहीं है तो उसके आगी क्या लगाएंगे प्रसेंट की बात की बात कि जाए तो सबसे पहले तो मैं इसो नॉर्मल बिनने में करूँगा पहले तो कि बात कि प्रतिशत आएंगे तो किस से बात देंगे तो यह क्या हो गया अब वैसी के लिए से कपे सकते हैं तो किपने डीजिट फेंट कहले चिरो लगा दूहां तीन डीजिट चोड़के नहीं पास कितनी डीजिट वन तो आगे इसका आगे क्या लगा दूहें पेले हो गया तीन दिजिट और यह आगे 0-0-0-5 अब उसके बात बात करते हैं इसमें 0.02 परसेंट सबसे बेले वही 0.02 है तो पॉइंट रिमूव करके कितना कर दूँगा 100 और प्रतीशत का क्या लिखुआ तो उसे क्या कर दूँगा अपस डिवाइट यह क्या होगा 21234 कितने 0 होगे कितने 0 है अपने पास 4 तुम क्या करें दें लिखेंगे 1234 चाइट चोड़के क्या लगा दो 123 और 4 चाइट चोड़के क्या लगा दिया मैंने पॉइंट और अबना अनसर क्या आगा 0.002 ठीक है तो यह था बेसिकली के वेशन था जिसमें हमने क्या किया दिनलिकित को दिशमलों बिन्द में बदल दिया ठीक है आ तो अब टाइब टू में मौन डिसकस करते हैं क्योंशन अब इस तरह से क्योंशन आदा है अपने पास ठीक है जैसे 1664 का ठीक है 72 का कितने प्रतीशत ठीक है फीक है 72 का कितने प्रतीशत अट होगा ठीक तो गोंशन को किसे करें गे शेवन्टीट्यों किसके चेवन्टी तू कितने प्रतीशत प्रतीशत पता नहीं तुम कहलेंगे एक्स प्रतिशत और कितना होगा बराबर अठीक सेवंटी Алग का कितने प्रतिशत आठो गा तो अब छेंडर्णी किसकी वेन्वियू चाहिए हमें एक्स की तो अब क्या करेंगे यहां पर क्रोस मॉल्टिप्लाइए फंडडर कि दर चला जायेगा उपर और जो चीज गुड़ा में होती है इसमें बदल जाती भाग में और यह कहां जायेगा यहां पर ठीक है तो एक्स एक्वल टू क्या हो गया 8 multiply hundred और divided by कितना हो गया है 72 काहा जाएगा इधर ठीक है तो 8 से इसको करेंगे 9 time और यह कितना हो गया 100 बटे 9 ठीक है इतना % और अगर हम बात देंगे इसमें क्या आ जाएगा 11 से ही 1 बटे 9% ठीक है तो 72 का कितने % 8 होगा तो ग्यारा सही एक बटे नो परसेंट क्या होगा 72 का आठ परसेंट होगा ठीक है तो इस तरह से यह क्योशन सा उसके बाद है कि इसी से डिलेटेड एक और क्योशन है तो अब है तीन पॉइंट दो किलो ग्राम का कितने प्रतीशत आठ ग्राम है ठीक है मैं उपर ही लिखने था हूँ तीन पॉइंट दो ठीक है तीन पॉइंट दो किलो ग्राम का कितने प्रतीशत आठ ग्राम होगा ठीक है तीन पॉइंट दो किलो ग्राम का कितने प्रतीशत आठ ग्राम होगा तो देखो इस तरह के क्योशन को कैसे करेंगे सबसे पहले अगर नजल जाये हमारी तो यहां क्या दे रखा है kilogram और पूछ किसमे रहए ? gram में थीक है तो जब तक unit same नहीं करेंगेgraph noches comparison नहीं कर पाएंगे kilogram का craving सब Olaf fertilizer भी नहीं होगा तो हम क्या करेंगे या तो kilogram को किसमें convert करेंगे ग्राम में या फिर ग्राम को किसमें करेंगे किलो ग्राम में तो देखो measurement की बात की जाए तो एक किलो ग्राम में कितने ग्राम होते हैं 1000 ग्राम ठीक है एक किलो ग्राम में कितने ग्राम होंगे 1000 ग्राम तो अगर मैं बात करूँ मैं kg को ग्राम में convert करता हूं ठीक है kg को किसमें ग्राम में kg से जाना है मैं ग्राम में तो देखो यहां जितनी digit होगी उससे क्या करतेंगे multiply जब भी हम एक से और दूसरी तरफ जाते हैं left hand side से right hand है क्या करेंगे multiply और अगर हम बात करें अब मुझे क्या है ग्राम को kg में convert करना है तो मैं क्या करूंगा उसे digit से क्या कर दूंगा डिवाइड कर दूंगा और जहां पर मुझे लेखना किलो ग्राम से ग्राम करना थोड़ा इजी रहता है क्या करना रहेगा महां पर multiply ठीक है तो देखो अब सबसे पहले में बात करूं तो 3.2 ठीक है और किलो ग्राम को मैं convert कर रहा हूं ग्राम में तो किसे multiply कर दूंगा 1000 और यह क्या बन गया ग्राम ठीक है का कितने प्रतीश है तो का मतलब multiply और एक परसेंट बराबर कितना है आठ ग्राम तो देखो इधर भी ग्राम है तो ग्राम उदर जायागा मुल्टिप्लाय में तो डिवैड हो जागा ग्राम से ग्राम क्या है तो यह यूजेबल नहीं है तो नॉर्मल क्योशन क्या हो गया 3.2 multiply 1000 और एक्स परसेंट इक्वल टू कितना है अब देखो पहले की तरह ही अगर मैं बात कुरू तो पॉइंट रिमूव कर दूँ आ नीचे कितना आ जाएगा 10 तो यह हो गया 32 multiply 1000 और एक्स प्रतीशत रिमूव करना है इसका ठीक है और प्रतीशत रिमूव करना है तो किस से वागत एक्स इक्वल टू एट ऑके तो हमें किसकी वेल्यू चाहिए एक्स तो यह रहेगा और बराबर का जो इस सिंबल है उसके उदर जाके क्या बदल जाएगा जो इक्स एक्वल टू एट अपॉन 32 और यह क्या हो गया 1 बाइफ परसेंट या फिर 0.25 परसेंट ठीक है दोनों म इसमें पॉइंट में लिखेंगे तो 0.25 परसेंट ठीक है तो इस तरह से हमें हमेशा क्या सेम करना रहेगा क्वांटिटी सेम करनी रहेगी इसकी तो यह 3.2 किलो ग्राम का कितने प्रतिशत 8 ग्राम है इस एक और इसी सा क्योशन है वह देखते हैं ठीक है लिख्यों अब जोशन इस तरह का है 5 अनुपात 8 को कहती प्रतिशत में बदलो ठीक है पांच अनुपात 8 को प्रतिशत में बदलो तो एक चीजल जानते हैं जैसे मैं लिख रहा हूं 5 अनुपात एपाँ पाँच नुपाद आट को मैं कैसे लिख सकता हूं एसे लिख सकता हूं एक क्या है बांग की तरह होता है लख सकते हैं तोमें 25 25 125 divided by 2 यह परसेंट में कनवर्ट हो गया और मंटिपलाए करें इससे ठीक है और 62 1 by 2% क्या हो गया यह 5 पर देशों 5 इस तू 8 प्रतिशन में बदला को क्या मिला ठीक है 62 यह था टाइब बन जिसमें हम बिल्कुल ही बेसिक के और नॉर्मल परसेंटेज का रिमूब और उसे रिलेटेड हमने क्या कि इससे क्यों किये थे अब हम नेक्स क्लास में जो इस चैप्टर रियली परसेंटेज का कैसे किस तरह से क्योंस आते हैं यह जनरली एक एक दो दो मा किसी है तरह सकते हैं यह नेक्स क्योंस के दिसमें आते हैं यह थीमूच, एक रस बासमाई हमें आते हैं यह जीमूफैरेब विल्कुल ही आते हैं